मिर्जापुर के लालगंज में सनसनीखेज मामला सामने आया है। पड़ोसी युवक द्वारा लगातार छेड़खानी व परेशान करने से दुखी लड़की ने खुद के ऊपर मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगाकर जान दे दी। घटना नेवड़िया गांव की 22 नवंबर 2020 की है।
पुलिस के मुताबिक 15 वर्षीय नाबालिग लड़की कॉलेज में पढ़ती थी। वह जब भी कॉलेज और कोचिंग पढ़ने के लिए जाती, पड़ोस में रहने वाला युवक लगातार बोली बोलता और उसे परेशान करता था। परिजनों के अनुसार पिछले पाँच महीनों से वह लड़की को परेशान कर रहा था। लगातार उत्पीड़न से तंग आकर लड़की ने घर के अंदर कमरे में मिट्टी का तेल छिड़क कर खुद को आग लगा ली। गंभीर हालत में लड़की को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां पर इलाज के दौरान लड़की की मौत हो गई। परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने लालगंज थाने में मुकदमा दर्ज करते हुए आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया है। परिजनों के अनुसार लड़का पिछले पाँच महीनों से लड़की को परेशान करता था। लड़की जब कॉलेज जाती तो वह पीछा करता और उसे सार्वजनिक स्थल पर जलील करता था, जिसकी वजह से लड़की ने यह कदम उठाया। मृतक लड़की के पिता गुजरात में नौकरी करते हैं। लड़की अपने मां के साथ गांव में रहती थी। वही घटना के बाद जिलाधिकारी सुशील पटेल और पुलिस अधीक्षक अजय सिंह गांव में पहुंचे। मृतक लड़की के परिजनों से मुलाकात कर उनसे घटना के बारे में जानकारी हासिल की।
और गाली देवे लगा जहाँ बिटिया हमार पढ़े जाए जहाँ जाए तहाँ बहुत गंदी गंदी गाली दे। जहाँ देखे तहाँ ओके गाली दे। बस वह गंदी गंदी गाली दे। मोटरसाइकिल साइकिल से रहे तो मोटरसाइकिल ओकरे आगे खड़ा कर दे, गाड़ी देवे लगे। कहे जहाँ मेहरारू सबसे कही करे ओके जहर दे के मुआ देबै, ओके मुआव जहर दे के मुआव ओके। जहाँ मिले तहाँ ओके परेशान करे, जहाँ देखे तहाँ ओके परेशान करे, एकदम परेशान करे। जवान के समझ में आए। हम बहुत सबसे वो दिना देखा तो बहुत रोए, इतना रोए हम बहुत समझावे बिटिया ऐसा काम मत करू।
मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।